नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त लगन कुमार, namaste KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि Intermediate सेशन 2019-21 के जो बच्चे हैं उन लोग का Dummy admit card आ चुका है। उसको आप लोग कैसे डाउनलोड करके देख सकते हैं कि उसमें किसी प्रकार की त्रुटि है कि नहीं। यानी जब आप रजिस्ट्रेशन किए होंगे और रजिस्ट्रेशन के समय में जो मोबाइल नंबर दिए होंगे उस पर एक मैसेज आया होगा, वहाँ लिंक भी आया होगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप डायरेक्ट देख सकते हैं। या आप हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे तो इस डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देंगे, इस लिंक पे जा कर के आप क्लिक करके और अपना Dummy admit card download करके देख सकते हैं जी उसमें कोई त्रुटि है या नहीं। अगर किसी प्रकार की त्रुटि होती है तो आपको 30 जून के पहले आपके अपने कॉलेज में, स्कूल में जा कर के वहाँ शिक्षक से मुलाकात करना होगा और वहाँ से फिर से सुधार किया जाएगा। अगर नहीं जाते हैं तो अगर त्रुटि पाया जाएगा तो वही त्रुटि अंत तक रह जाएगा। तो इसलिए आप लोग पहले इस Dummy admit card को डाउनलोड करके देख लीजिए कि कोई त्रुटि है या नहीं। तो उसको कैसे डाउनलोड करेंगे हम इस वीडियो में बताएंगे। तो चलते हैं आगे। तो सबसे पहले हम आएंगे यहाँ गूगल में और गूगल में आ करके हम यहाँ लिखेंगे एक वेबसाइट seniorsecondary.biharboardonline.com। इस पे हम क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो एक नया इंटरफेस आएगा और इसमें हम नीचे जाएंगे। तो जैसे नीचे आएंगे तो आप देख रहे हैं कि नीचे में लिखा हुआ है यहाँ पे डमी पंजीकरण कार्ड डाउनलोड करें। तो इस पे हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। उसके बाद अगला स्टेप आएगा और इस स्टेप में आपको दिख रहा है जो कॉलेज चूज करना है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करके आप अपने कॉलेज का नाम यहाँ से चूज करेंगे। यानी पूरे बिहार का कॉलेज या स्कूल जो Intermediate लेवल है वो पूरा दिया हुआ है, आपको यहाँ से चूज करना है। तो आप अपने कॉलेज के नाम को यहाँ से चूज कर लेंगे। तो इस तरीके से जब आप ड्रैग करके आप अपने स्कूल या कॉलेज का नाम खोज लेंगे, वहाँ पे यहाँ उसको सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे यहाँ project senior secondary school Pakhna Bazar west Champaran लिखा है, इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ काला जो संख्या है आप इस पर क्लिक करके आप जो विषय है लिए हैं, कॉमर्स लिए, विज्ञान लिए है, वोकेशनल कोर्स या कला लिए है, उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ आपको अपना छात्र या छात्रा का नाम डालना है, जो नाम है उसको यहाँ डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ नीचे में फादर्स नेम है, यहाँ फादर्स नेम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ से आपको जन्म तिथि सेलेक्ट कर लेना है।
और जन्म तिथि सेलेक्ट करने के बाद यहाँ जो व्यू लिखा है आप देख रहे हैं, यहाँ पे यहाँ राय लिखा है हिंदी में, यहाँ से आप इंग्लिश में व्यू लिखता है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको जो इस नाम को सर्च किए हैं उस नाम का बच्चे का पूरा दिखाएगा। यहाँ पे जैसे दिखा रहा है जो प्रगति कुमारी हैप्पी का पूरा दिखा रहा है। अब आपको इसको डाउनलोड करना है तो इस बॉक्स में आपको टिक करना होगा, इस बॉक्स में टिक करना होगा। टिक करने के बाद यहाँ जो लिखा है डाउनलोड रिपोर्ट, यहाँ डाउनलोड रिपोर्ट है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपका डमी एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। अब आपको इस डाउनलोड पे क्लिक करना है। अब आप देखेंगे जिसका मैंने डाउनलोड किया उसका आ गया। इस तरीके से आप पूरा उनका या आप अपना डाउनलोड करके पूरा मिला लेंगे, ये गलत है या सही है। अगर किसी प्रकार की त्रुटि है तो आपको अपने कॉलेज में जाकर के संपर्क करना होगा। अगर सही है तो कोई बात नहीं, सबसे अच्छा होगा कि आपका एडमिट कार्ड जो है डमी एडमिट कार्ड सही हो, क्योंकि अगर गलत पाया जाता है तो थोड़ा परेशानी होता है, कॉलेज में जाना पड़ता है। तो आशा ना पूरा विश्वास है कि आपको इस वीडियो से पूरा समझ में आएगा कि कैसे हम डमी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।